गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं आपका व्यवसायिक शिक्षक दीपक सिंह और ये रंगीन टेलीविज़न का हम दूसरा चैप्टर जो कल पढ़े थे आग से सुरक्षा, और दूसरा चैप्टर था मैकेनिकल वेव मतलब तरंगों की चाल। तो मैकेनिकल से हाँ आप ना घबराएँ, जैसे मैकेनिकल का मतलब होता है हैंड पाइप आप चला रहे हैं तो वो मैकेनिकल है, क्योंकि उसमें इलेक्ट्रिकल कोई चीज़ नहीं जुड़ी हुई है, तो वही मैकेनिकल है। तो उसी मैकेनिकल में जैसे आप तालाब में शांत जल में पत्थर का टुकड़ा फेंकें तो आप देखेंगे कि जहाँ पत्थर गिरता है उस स्थान पर विक्षोभ उत्पन्न होता है और उसी विक्षोभ, वो विक्षोभ आगे बढ़ने लगता है और किनारे तक पहुँच जाता है। तो एक तरंग उसके अंदर बढ़ती है, तो उसी को हम, उस विक्षोभ को ही तरंग कहते हैं। उसी तरह से अगर आप एक रस्सी दीवार पे बांध लें और उसको झटका दें ऊपर नीचे, तो वो उसमें एक विक्षोभ उत्पन्न होगा, जिससे वो ऊपर का भाग श्रृंग और नीचे का भाग गर्त, नीचे मतलब नीचे होगा श्रृंग और गर्त, और तालाब में इस तरह से आपका विक्षोभ पैदा होगा। तो इसी तरह को फेंकने को हम जो ये विक्षोभ से तरंग उत्पन्न होती हैं, इन्हें हम अनुप्रस्थ तरंगे कहते हैं। और आगे इसको हम देखते हैं और क्या है इसके अंदर। लेकिन ये दो गुणों के कारण उत्पन्न होती हैं। अक्सर पूछता है कि विक्षोभ दो गुण कौन से हैं, तो एक जड़त्व होता है, एक प्रत्यास्था। इसी के कारण जो है ये हलचल उत्पन्न होती है। और इस तरह से अगर आप करेंगे तो ये अनुप्रस्थ तरंग आएगी। और तालाब में जो आप फेंक रहे हैं, ये आपको आगे देखते हैं तरंग के प्रकार में। तरंग के प्रकार में आप अच्छी तरह से समझें कि तरंग, यांत्रिक तरंग, वही मैकेनिकल, चूँकि इलेक्ट्रिकल है नहीं तो मैकेनिकल तरंग दो प्रकार की हुई, एक अनुप्रस्थ और एक अनुदैर्ध्य। तो अनुप्रस्थ कौन सी होगी कि जब हम ये इस तरह से गति करेंगे रस्सी पकड़ के ऊपर श्रृंग और गर्त, तो ये हमारी अनुप्रस्थ तरंग कहलाएगी। ऊपरी भाग को श्रृंग, नीचे को गर्त कहेंगे। और उसी प्रकार से अनुप्रस्थ तरंग किसे कहेंगे कि जब अगर आप एक स्प्रिंग लीजिए, स्प्रिंग को इस तरह से पकड़िए और खींचिए, तो आप देखेंगे कुछ जगह ज़्यादा स्प्रिंग रहेंगी, कुछ जगह कम रहेंगी। तो जहाँ कम रहेंगी उसे विरलन और जहाँ पास रहेंगी उसे संपीड़न। इस तरह से अगर आप करें तो, तो ये यहाँ पर अनुदैर्ध्य तरंग इसे हम कहेंगे। और ये तरंग इस तरह से रहेगी स्प्रिंग में आपके, और ये रस्सी में अंदर है। इससे संबंधित कुछ परिभाषाएं अगर आप लें तो देखें तो आयाम मतलब ये जो श्रृंग सबसे ऊंचाई तक जा रहा है, चाहे गर्त सबसे ऊंचाई तक जा रहा है, तो इस ऊंचाई को हम आयाम कहेंगे। यहाँ अच्छे से समझाया है। देखिए ये अगर कोई तरंग इस तरह से ऐसे बढ़ रही है तो इसका ऊपर वाला भाग जब अधिकतम दूरी जो तरंग तय करेगी या न्यूनतम दूरी जो अधिकतम तय करेगी, निगेटिव में तो वो उसे उसका कहलाया जाएगा आयाम। और आयाम के बाद यहाँ से एक साइकिल पूरी हो रही है ओ से डी तक तो ये बिंदु जो है आपका तरंग की एक चाल कहलाएगी मतलब एक बार पूरा तरंग घूम गई। तो इसे आप कहेंगे यहाँ से यहाँ तक की दूरी को लैम्डा से दिखाते हैं और यहाँ से यहाँ तक चली गई दूरी को टी कहेंगे, आवर्तकाल। लैम्डा माने तरंग दैर्घ्य एक तरंग की और दो तरंग की दो तरंग दैर्घ्य हो जाएगी और यहाँ से यहाँ तक चली गई दूरी में लिया गया समय आवर्तकाल कहलाएगा टी। अब इसी को हम बीच को टू चाल निकालेंगे तरंग की तो v बराबर एन टी। एन क्या है? आवृत्ति है। ये तरंग एक सेकंड में कितनी बार ऐसे ऐसे कर रही है तो ये आवृत्ति है। तो आवृत्ति बराबर होता है एक बटा टी। तो एक बटा टी मतलब आवर्तकाल तो v equal to N lambda. अगर आपको आवृत्ति दिया है हर्ट्ज में, लैम्डा दिया है मीटर में, तो आप तरंग की चाल मीटर पर सेकंड में निकाल सकते हैं। तो ये सीधे सीधे सूत्र हो गया, चाल बराबर आवृत्ति गुणे तरंग दैर्घ्य। हमेशा याद रखिए, हाई स्कूल की चीज़ है। अब न्यूटन साहब आए, इन्होंने अपना कुछ प्रयोग किया और प्रयोग करके तरंग की चाल निकालने का एक सूत्र दिया और वो सूत्र था v equal to करणी में प्रत्यास्था गुणांक, ये वाई की तरह बना है, और डी घनत्व। तो v प्रत्यास्था गुणांक बटा डी, जब इसको लाप्लास साहब ने, अगले जो वैज्ञानिक आए उन्होंने लाप्लास साहब ने जब इस पर जीरो डिग्री वायु के दाब पर घनत्व जो है वायु का लेके और वायु का घनत्व रखा और प्रत्यास्था गुणांक वायु का रखा तो 280 मीटर पर सेकंड आया। ये लाप्लास का संशोधन कहा जाता है कि कैसे लाप्लास ने संशोधन क्या किया। तो लाप्लास साहब ने सिर्फ इतना ही किया कि जीरो डिग्री वायु पर आ, जो है दबाव उसका था हवा का एक दशमलव गुणे दस घाते पाँच न्यूटन पर मीटर स्क्वायर और वायु का घनत्व। आपको यहाँ तक नहीं लिखना, लिखना है कि v equal to Laplace साहब ने पाया कि v equal to P बटा डी, पी मतलब दबाव और डी घनत्व को में फार्मूला रख के जब देखा तो 280 मीटर पर सेकंड आया, जबकि तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकंड होना चाहिए। तो इस तरफ से इन्होंने कहा कि नहीं, न्यूटन साहब का सूत्र गलत है। और 1816 ईस्वी में लाप्लास साहब ने इस चीज़ में एक अपना नियतांक जोड़ा जिसका मान एक दशमलव चार एक था। ये देखिए करणी में एक दशमलव चार एक और इसमें 280 का गुणा किया, ये 332 आ गया। और सूत्र क्या दिया कि v equal to gamma P upon D, वही न्यूटन वाला ही सूत्र, एक दशमलव तीन ये वायु का है और बटा एक वायु का घनत्व है डी। तो इसी सूत्र को देख के इन्होंने ये निकाल दिया। तो ये बस एक लाइन में आपको दो लाइन चार एक पेज में लिख देना है ये चीज़ें। और ध्वनि की चाल गैस में जानते ही हैं आप लोग, छः सात आठ में कम होती है, द्रव में उससे ज़्यादा, ठोस में उससे अधिक। तो इस तरह से ध्वनि पर दाब चाल का कोई प्रभाव पड़ता नहीं है, क्योंकि ध्वनि तो आराम से चलती है। गैस का ताप अगर नियत है तो ध्वनि की दाब परिवर्तन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, अगर ताप नियत है तो। और एक आध सवाल इसके अंदर आ जाते हैं जो आपका एक इम्पॉर्टेंट आता है गैसों के घनत्व के पद में। यदि देखिए ये तो लाप्लास आपका सूत्र हो गया V equal to lambda P upon D. तो अब ये चीज़ अगर एक we one we to दो गैस में है तो दो गैस में we one we to करके डी वन डी टू करेंगे तो V one upon V two बराबर करणी में D two upon D one आएगा। अर्थात ये उल्टा है, D two upon D one, V one upon V two से उल्टा है। तो इसका मतलब चाल जो है घनत्व के वृत्त समानुपाती होती है, एक बटा डी। अगर मान लीजिए घनत्व तो चार कर दिया जाए तो चार का वर्गमूल हो जाएगा दो, तो चाल कितनी हो जाएगी, आधी हो जाएगी। घनत्व तो अगर चार गुना बढ़ा देंगे तो चाल कितनी हो जाएगी, आधी हो जाएगी। अगर यही मान लीजिए डी का घनत्व, तो कोई घनत्व वाला अंक लीजिए आप जिसका कि वर्गमूल निकल जाए, करणी लगा है डी डेंसिटी, तो आप यहाँ पर मान लीजिए सोलह सोलह लेते हैं, सोलह घनत्व है और घनत्व को उसको आधा कर दिया जाए, मतलब चार चौको सोलह, तो चार चौको सोलह मतलब एक बटा चार इसकी चाल हो जाएगी। अगर सोलह घनत्व है तो, तो सोलह घनत्व है तो चाल जो है एक बटा चार हो जाएगी, मतलब उसको करणी कर दीजिए, एक बटा करणी, तो वो एक बटा में उतना घट जाएगा। ये इससे कभी-कभी पूछता है कि चाल घनत्व के वर्ग के विरुद्ध समानुपाती होती है। इस पर एक सवाल दे देता है कि घनत्व अगर चार है तो चाल कितनी कम हो जाएगी, एक बटा दो हो जाएगी सब। और इसी पर सवाल भी इसे इसे ही छोटे छोटे आते हैं। और बाकी तो आपका यही देखिए है, इतना न्यूटन मीटर वायुमंडल का दाब है और घनत्व तो इतना है वायु के लिए, वही लाप, लाप्लास साहब का एक दशमलव चार एक वो ले लीजिए, तो ध्वनि की चाल निकालिए तो V equal to gamma P बटा डी, तो पी आपको दिया ही है और डी आपको दिया ही है और एक दशमलव चार लाप्लास का है, लिख भी देंगे तब भी नंबर मिलेगा, गुणा कर देंगे तब भी नंबर मिलेगा। तो ये आसान सा चैप्टर था तो साथियों, और मैंने पहले ही कहा था दस मिनट से ज़्यादा नहीं लेंगे। छोटे-छोटे सवाल हैं इसके अंदर, एक-एक नंबर के भी हैं जो मैं आपको पेज में दे देता हूँ, देख लीजिएगा। यांत्रिक तरंग क्या होती हैं, इनसे आप क्या समझते हैं, कितने प्रकार की होती हैं, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य में अंतर बताइए, सीधी से अंतर है। अनुदैर्ध्य जो है स्प्रिंग का और रस्सी में लेके आप अंतर बता देंगे कि उसमें स्प्रिंग गर्थ होता है, उसमें आयाम ऊपर नीचे होता है, और ये चीज़ें आप अच्छे से समझा सकते हैं। और ध्वनि में तरंग, तरंग में तीव्रता से क्या समझते हैं, ये आगे हम लोग चैप्टर में देख लेंगे, तरंग से तीव्रता में क्या समझते हैं। और यांत्रिक तरंग कितने प्रकार की होते हैं, उन्हें किन्हीं दो गुणों का उल्लेख करिए। वो सीधी दशा में आगे बढ़ती हैं, कण अपनी जगह पर स्थिर रहते हैं, और इसमें छोटे छोटे सवाल हैं, थोड़ा पेज को भी पढ़ेंगे तो आप और अच्छे से समझ में आएगा कि तरंग क्या है। इसमें इसी चैप्टर में, इसी पेज में आपको विक्षोभ में ही समझ में आ जाएगा। भौतिक माध्यम में क्योंकि प्रत्यास्था और जड़त्व ये हमेशा आपका एक रहेगा, इसमें आपको कुछ नहीं करना। ये जब सेम रहेंगे तभी ये संभव है। और न्यूटन का सूत्र आपने समझ ही लिया, ताप दाब का प्रभाव भी आपको समझ में आ गया। और विभिन्न गैसों में ध्वनि की चाल मतलब वही गैस में कम होगी और डी के घनत्व के व्युत्क्रमानुपाती करड़ी में होगी वर्गमूल। तो ये चैप्टर लगभग ख़त्म होता है छात्रों, इसमें ज़्यादा हमें बताना चाहते। और एक सवाल ये अक्सर पूछ लेता है, ध्वनि की चाल माध्यम में ताप दाब का क्या प्रभाव पड़ता है? माध्यम का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर कितना बढ़ जाता है, दशमलव छः एक मीटर पर सेकेंड। ये एक डिग्री अगर ध्वनि की चाल में माध्यम में दाब ताप अगर है तो ये एक डिग्री बढ़ाने पर ये दशमलव छः एक मीटर पर सेकेंड ताप जो है चाल उसकी बढ़ जाती है ध्वनि की। ये भी याद रखने वाला चीज़ है, इसको दिखाइए करके दिया है, विस्तृत क्वेश्चन में है, इसे क्लास में भी कभी बताया जाएगा, वीडियो में भी बना दिया जाएगा। और फिलहाल तो इस चैप्टर में जो आने वाले सवाल हैं वो लगभग कवर हो गए हैं। Many many thanks.